देखिए, चोर की दाढ़ी में तिनका स्पष्ट है। आदरणीय लालू जी का परिवार भ्रष्टाचार के आकंठ में डूबा हुआ है। भ्रष्टाचार का श्रृंगार, भ्रष्टाचार का चादर लपेटे हुए जन्म लेते हैं और उनको लगता है कि हम भ्रष्टाचार करना मेरा एक एकाधिकार है। मोदी जी तो स्पष्ट कहे, न तो खाएँगे न तो खाने देंगे। और
नमस्कार, मेरा नाम सदन देख रहे हैं ek news24। पूरे देश में लोकतंत्र का महापर्व चल रहा है, लेकिन अब समापन की ओर है। 90% देश भर में मतदान हो चुका है। विपक्ष हो या सत्ता पक्ष हो, दोनों की तरफ से आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के मुंगेर से विधायक हैं प्रणब कुमार हैं, जो कि काफ़ी सक्रिय हैं और काफ़ी एक्टिव हैं, चुनाव प्रचार प्रसार में लगे हुए हैं। देश के अलग-अलग राज्यों में भी ये जा रहे हैं और आ रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के लिए प्रचार प्रसार कर रहे हैं। आप तो काफ़ी सक्रिय हैं, चारों बगल जा रहे हैं, आ रहे हैं, लोगों को एकजुट कर रहे हैं, तो क्या माहौल है? लेकिन ये कहा ये जा रहा है कि आप लोगों ने कहा था कि अब की बार 400 पार, लेकिन विपक्ष ये कह रहा है कि जब 5 फेज़ का मतदान, 6 फेज़ का मतदान जब समापन हो गया तो आप लोगों की बोली बंद हो चुकी है 400 पार के नारे का।
देखिए, विपक्ष क्या कहता है उस पर तो हम नहीं जाते, लेकिन देश की जनता मोदी जी के साथ है। और जो देश की जनता का टारगेट था कि इस बार मोदी जी को 400 पार सीट, 400 प्लस में सीट देना है, वो गोल सेटअप है। जनता के मन में ये बात है कि मोदी जी ही देश का कमान संभाल सकता है और इस बार 400 पार का जो नारा है वो देश की जनता साकार करेगी।
प्रधानमंत्री मोदी लगातार बिहार के दौरे पे थे, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि जो भी हेलीकॉप्टर पर चुनाव प्रचार कर रहे हैं, घूम रहे हैं, चुनाव के बाद काउंटडाउन शुरू हो गया है, जेल जाना तय है। इसी के ऊपर प्रतिपक्ष तेजस्वी प्रसाद यादव ने कहा ये बिहार, बिहार है, झारखंड और दिल्ली नहीं है, हाथ लगा के तो देखिए एक बार।
देखिए, चोर की दाढ़ी में तिनका स्पष्ट है। आदरणीय लालू जी का परिवार भ्रष्टाचार के आकंठ में डूबा हुआ है। उनके खून में ये लिखा हुआ कि जो उनके घर में जन्म लेता है, भ्रष्टाचार का श्रृंगार, भ्रष्टाचार का चादर लपेटे हुए जन्म लेते हैं और उनको लगता है कि हम भ्रष्टाचार करना मेरा एक एकाधिकार है। मोदी जी तो स्पष्ट कहे, न तो खाएँगे न तो खाने देंगे। और ये परिवारवादी है, भ्रष्टाचारवादी है। आप देखे होंगे 17 महीना में भी इनके जो तेजस्वी जी के पास पाँच विभागे थे, बिना पैसा का कुछ नहीं होता था, ये पैसा लेके करते थे। और ये चोरी, खुलेआम चोरी और सीना चोरी करते हैं।
तो इसलिए इनको सजा मिलना है तय है। और जहाँ तक तेजस्वी जी कहते हैं संविधान के बचाने की बात, अरे संविधान का आपको इतना फक्र है, उस भारतीय संविधान पे गर्व है, तो भारतीय संविधान और नियम कानून के तहत ही लालू जी दोषी करार किए गए। पहले तो राष्ट्रीय अध्यक्ष से लालू जी को हटाए, क्योंकि एक चोर व्यक्ति राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष, राष्ट्रीय अध्यक्ष पद पर बैठे हुए हैं, जिनको ने भारतीय संविधान नियम कानून के तहत सजाया हुआ है, सजाता है, और कहते हैं भारतीय जनता पार्टी सीबीआई ईडी का खेल करती है। इनके ऊपर केस चार्जशीटेड जब हुए हैं तो देवगौड़ा जी प्रधानमंत्री थे, जेल गए हैं, तो ये गुजराल जी थे सरकार में, ये खुद राजद चार से चौदह तक सरकार में थी, तो 2013 में माननीय प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी थे, उसमें इनको सजाया हुआ। तो अगर भारतीय संविधान पे इतना फक्र और गर्व है तो सबसे पहले अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष को पद से हटाए कि एक सजाबता व्यक्ति को इन्होंने राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद पर रखा है, इसलिए इससे भ्रष्टाचार तय है। और जो चोरी करेंगे वो जाएंगे। तो तेजस्वी जी को पता है मैं चोर हूँ, मैं चोर परिवार से आता हूँ, इस वजह से ये कह रहे हैं तो जाएंगे जेल, चोर को जाना ही जेल है।
विपक्ष कहते हैं कि आप लोगों ने 10 साल में जनता को दिग्भ्रमित किया, आप लोगों ने जनता को बेवकूफ़ बनाया, कोई काम नहीं किया, न रोजगार दिया। हम तो रोजगार की बात करते हैं, आप लोग रोड शो करते हैं, हम जॉब शो करते हैं।
तेजस्वी जी ये बताएं, उनके पास पांच विभाग था, पांच विभाग में एक चपरासी की भी बहाली किए हैं क्या? वो बता दें। उनके पास हेल्थ था, उनके पास ग्रामीण कार्य विभाग था, उनके पास नगर विकास विभाग था, उनके पास पर्यटन विभाग था, तो बताएं स्वास्थ्य पीडब्ल्यूडी था, बताएं कि उस विभाग में एक वैकेंसी की है कि एएनएम का ट्रांसफ़र पैसा लेके करते थे उनके विभाग में, तो एक भी उनके विभाग में हुआ है कि जो नियुक्तियाँ हुआ है गृह विभाग में हुआ, शिक्षा विभाग में हुआ, उनके शिक्षा मंत्री मंत्रालय जाते थे क्या? एक भी नियुक्तियाँ फाइल पे उनका दस्तखत है क्या? एक प्रोटोकॉल होता था, मुख्य उप मुख्यमंत्री थे तो नियुक्ति प्रक्रिया में सिर्फ जाना था, एक सिर्फ दिखाने के लिए आज जो ढिंढोरा पीट रहे हैं कि मैं मेरे कारण हुआ तो आप अपने विभाग में कर देते। ये सिर्फ जनता के आंख में धूल झोंकने का काम कर रहा है। ये जॉब नहीं, आप तो जानते हैं इनके पिताजी के समय में क्या होता है, लैंड फॉर जॉब देख रहे हैं। ये तो अपने ड्राइवर को नहीं छोड़ा, अब इनके यहाँ जो गाय का सेवा करने वाला मजदूर था उनको भी नहीं छोड़ने का काम, उनको ज़मीन लिखाने का काम किया। ये तो ज़मीन लिखा के नौकरी देने वाले हैं, अगर बिहार की सरकार, बिहार की जनता इनको सत्ता सौंप दे तो ये समूचे बिहारियों का ये जमीन लिखा लेंगे। लाखों कट्ठा जमीन, लगभग पचास प्लॉट उसके परिवार के नाम से, ये कहाँ से आया ये बताएं न। इसके लालू, आदरणीय लालू जी के नौ नौ संतान के ऊपर अकूट संपत्ति है, वो कहाँ से आया? मेहनत का कमाई है क्या? कौन सा कारोबार करते थे ये लोग? ये सब लूटे हैं। ये जनता का सेवक नहीं है, बल्कि एक लुटेरा के तरह इनका कार्य प्रणाली रहा है। इसलिए बिहार की जनता समझती है, ये जात पात का नारा देते हैं, संप्रदायवाद कहते हैं कि हम समाजवादी हैं। समाजवादी परिवारवाद नहीं होता। लोहिया जी कहते थे कि परिवारवाद विषमता फैलाने के लिए जाति उन्माद फैला के वोट लेना है, कार्य से इनको कोई मतलब नहीं है।
आप सुन रहे थे प्रणब कुमार को, इन्होंने साफ तौर पर कहा कि देश भर में 400 पार होगा, बिहार की जनता मन बना चुकी है, यहाँ एनडीए को 40 में 40 सीट आएगी। राजद को तो सबसे पहले कार्रवाई ये करनी चाहिए कि जो राजद सुप्रीमो lalu prasad yadav हैं वो सजायाफ्त हैं, उन्हें पद से, राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद से हटाना चाहिए। ये लोग जिस तरीके से tejashwi yadav के पास मंत्रालय था, ईएनएम का अगर ट्रांसफ़र करना होता था तो ये पैसा लेते थे। इनके पांचों विभागों में गड़बड़ी है, उनको डर बैठा हुआ है कि वो जेल जाएंगे, इसलिए वो छटपट कर रहे हैं। बहरहाल इस खबर में इतना ही। आगे की अपडेट के लिए बने रहिए news24 पर मेरे सहयोगी अंकित के साथ मैं सदन जी पटना।